खुद को समझने की प्रक्रियाओं पर पहले भी बहुत सारी चर्चाएं हुई। आध्यात्म की ओर जाइए, भीतर उतरिए, श्वासों पर नियंत्रण लेकर आइए। इसके अलावा न जाने कितनी ही और पद्धतियों के साथ में व्यक्ति खुद को जोड़ने का प्रयत्न करता है, परंतु एक अवस्था और है जिसको समझने की आवश्यकता है। भीतर की ऊर्जा संपन्न स्थितियां हम कब महसूस करते हैं, कब उस ऊर्जा के साथ में सकारात्मक भाव में होते हैं। हम बात 24 घंटों के साथ में चलने वाले समय की प्रक्रियाओं की कर रहे हैं। सुबह उठते हैं, आलस्य के साथ में है, परंतु हम गौर करने वाले हों कि क्या 15 से 20 मिनट के भीतर एक ऊर्जा बनने लगती है। जो रूटीन का एक प्रोसेस है उससे फ्री होने के बाद में क्या वो एनर्जी महसूस हो पाती है। क्या ऑफिस से निकलते हैं, भले ही वर्क फ्रॉम होम है, वहाँ से लॉग आउट कर देते हैं, या फिर कार्यालय से बाहर निकलने के बाद में एक ऊर्जा महसूस होती है। क्या लंच टाइम में वो पोजीशन निकल कर आती है? रात्रि समय अंतराल के साथ में जब पूरे ही दिवस विशेष का जद्दोजहद पराक्रम समाप्त हो चुका हो तो क्या आधे घंटे के लिए वहाँ पर वो ऊर्जा महसूस होती है? व्यग्रता हम बहुत करीब से महसूस कर पाते हैं, तनाव की स्थितियों को बहुत करीब से महसूस कर पाते हैं, चिंताएं चारों तरफ चलती हुई अपने महसूस करवाने वाले स्तर से दूर हटती ही नहीं है। परंतु इसके मध्य यकीन मानिए कुछ ऐसे क्षण प्रकृति सौंपती है जहां हम अपनी ऊर्जा को महसूस कर पाते हैं, जहां दूसरों के लिए प्रेरणा बन पाते हैं, जहां पर खुद के रूटीन को और स्ट्रक्चर्ड कर पाते हैं, जहां परम तत्व के साथ में संलग्न होकर अपनी उपासना पद्धतियों को बढ़ा पाते हैं। वो जो समय है वो अद्भुत है, परंतु उसको जानने की प्रक्रिया लंबी है। जब कोई व्यक्ति ध्यान की प्रक्रियाओं में महीनों तक जाता है तो अंततोगत्वा उसको वहाँ वो ऊर्जा महसूस होती है। सामान्य तौर पर जब लोग अपने साथ में सुबह सुबह के रूटीन को पूरा कर लेते हैं और यदि बिल्कुल समय के अनुशासितबद्ध स्थितियों के साथ में है तो उनको 15 से 20 मिनट के साथ में वो ऊर्जा महसूस होती है। और जब भी व्यक्ति उस ऊर्जा को महसूस करता हुआ अपने लिए कुछ बेहतर सोचता है, जहां रुपए पैसों की गणनाएं नहीं है, जहां दूसरी चिंताओं के आधार नहीं है, क्या होगा कल, कैसे होगा परसों, वो सारी की सारी बातें नहीं है, कल क्या गलती की थी उसका कोई भी रिपेंट नहीं है, वो जो कुछ मिनटों की अवधि है वो जीवन की महत्वपूर्ण निधि है। वहां से शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, जीवन की पूरी पूरी ऊर्जा के साथ में संलग्न होते हुए अपनी जीवन यात्रा को देखना, वो सब कुछ मौजूद है। परंतु आवश्यकता है तो उन क्षणों को अपने साथ आत्मसात करने की, अपने पूरे ही रूटीन को समझने की। हर एक प्रक्रिया, हर एक आत्मिक आधार, भीतर की अवस्थाएं अलग-अलग है, उसी तरह से ऊर्जा का प्रतिमान भी बहुत अलग है। हम अपने लिए किस तरह से उसको पहचानने की तरफ जा रहे हैं, वो यात्रा कैसे देख पा रहे हैं, वहीं से ये जीवन उस क्षण से नई परिभाषा को देखने का प्रयत्न करता है।
यही वो क्रम है जहाँ से व्यक्ति चलता हुआ खुद के लिए एक नई अप्रोच को लेकर आ सकता है। ये यात्रा भले ही आध्यात्मिकता के साथ की हो, परंतु ये यात्रा जीवन के साथ में जुड़ी हुई अद्भुत अवस्था भी है जहाँ से अपनी ऊर्जा को पहचान पाना सक्षम स्थितियों में आ पाता है। बहरहाल इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 28 जुलाई 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां वृश्चिक राशि स्थान में अनुराधा नक्षत्र परिधि आधार शुक्रवार रहेगा। प्रथम श्रावण मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, वीकेंड की ओर प्रोग्रेसिव बेस है। मेष राशि के साथ में चर्चा की शुरुआत। रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी, व्यापारिक जीवन में रुपए पैसे के लेन देन में सुबह से दोपहर के समय में काफ़ी सावधानी बरतें। जो महानुभाव विदेश संबंधी कार्यों के साथ में हैं उनके लिए आज पॉजिटिविटी रहेगी। वकालत संबंधी कार्यों के साथ में आपका जुड़ाव है तो आज आपके लिए यहाँ पर अवसरों की तीव्रता सम्मुख है। कम्युनिकेशन में रिएक्टिव होने से बचिएगा। कोई भी कमिटमेंट करके रखा हुआ है तो उसके अंतिम सिरे तक निभाव के साथ में कैसे चलने वाले होंगे, ये विशेष व्यवस्था अपने साथ में बनाकर रखें। रचनात्मक क्षेत्र के साथ में जुड़े हुए महानुभावों के लिए आर्थिक प्रगति निरंतर तौर पर निहितार्थ होती चली जा रही है। वहीं कोई भी कार्य नौकरी पेशा जीवन में आपको सौंपा गया है कि इसको इस अवधि में पूरा करना है, शुक्रवार से सीधा सोमवार पर खुद को लेकर जाने वाले नहीं हो। आज शाम बाकी है, कल और परसों बाकी है। खुद को बारंबार यही याद दिलाइएगा कि दो घंटे भी निकालते हैं तो ये कार्य पूरा हो जाएगा। उसी टास्क के साथ रहते हुए हम खुद को प्रेशराइज करने वाले नहीं होंगे। वहीं वृषभ राशि, व्यापारिक जीवन के अंदर नवीन सूचनाएं आपको परेशान करने वाली नहीं हो, वरन सजग करने वाली हो, यह ख्याल रखकर चलिएगा। आत्मविश्वास में प्रखर वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए बने हुए हैं। इच्छा शक्ति का भाव दूर दूर तक भी आपके लिए मौजूद नहीं है। यहाँ भूमि संबंधित कामकाज में जल्दबाजी के साथ किसी भी तरीके का इनिशिएटिव अपने लिए आप आगे बढ़ाने से बचिएगा। जो भी महानुभाव टेक्निकल और मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, पुनः आपके शिक्षा संबंधी गतिविधियां आपको प्रखर उजाले देने वाली हो सकती है। जो आपने मॉर्निंग और इवनिंग के साथ कोई भी रूटीन को अपना कर रखा हुआ था तो वहाँ पर भी गैप नहीं आने पाए, ये बात विशेष तौर पर आप गौर करें। वहीं मिथुन राशि, सोच में किसी भी तरीके का भय व्याप्त करने से बचें। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में आज ठहराव है, कुछ ब्लॉकेजेस हैं, उनसे संभल कर चलिएगा। शत्रु पक्ष आज कलीग्स और कॉम्पिटिटर्स के रूप में, यानी नौकरी और व्यापार में अलग अलग शक्ल लिए हुए होते हैं, उनसे आज थोड़ा सा आप संभल कर चलने का प्रयत्न करें। इसी के साथ में जो बैंकिंग संबंधी कामकाज है उसमें बहुत ज़्यादा प्रयास करना कहीं पर भी सार्थक स्थिति नहीं है, इस एक बात पर गौर करें। सिचुएशनल बेसिस पर जितना अवेयर रहकर आप अपनी जर्नी को इवॉल्व करने वाले होंगे, उतनी ही पॉजिटिविटी को आप अपने लिए रिफ्लेक्शंस में लेकर आते चले जाएंगे। भूमि संबंधित कार्यों में व्यवस्थित वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए निरंतर तौर पर यहाँ पर बने हुए हैं। स्पष्टता ये भी है कि आज के दिवस विशेष में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य आप अपने साथ में जुड़ रहे हैं तो वहाँ पूर्णतया ऊर्जावान होकर चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। उसी में पूरी पूरी बेहतरी की एक अलग स्थिति आपके साथ में निहितार्थ है। वहीं चर्चा करते हैं कर्क राशि की। पंचम भावस्थ चंद्रमा की वजह से आर्थिक स्तर के ऊपर वृद्धि आपके लिए बहुत अच्छे से बनी रहने वाली होगी, तो वहीं पर सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि यहाँ पर है। ये वो समय है जो आत्मविश्वास का प्रखर उजाला आपको सौंप रहा है। कम्युनिकेशन में किसी भी तरीके का रिएक्शन अपने साथ आप रखने से बचिएगा। ये भी याद रखें कि भाग्य का सहयोग उस स्तर पर है जैसा आप चाहते हैं, इसलिए बड़े कार्यों की गतिविधियों के साथ में आपके लिए सकारात्मकता निक्षेपित होती चली जाएगी। आज रूटीन से हटकर कुछ हद तक ठहराव की आवश्यकता है और वो ही ठहराव आपके लिए एक अलग उजाला, एक अलग प्रवृत्ति, कुछ नई सोच की क्रमबद्ध स्थितियों को लेकर आने वाला होगा, जहां से जीवन यात्रा और अधिक मधुर और बेहतर होती चली जाती है। वहीं सिंह राशि, बेसलेस फियर के अप्रोच से आप बचकर चलें। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है, परंतु अपने भीतर की नकारात्मकता को बिल्कुल भी हावी नहीं होने दें। यहाँ पर कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस को जो आपने अपना कर रखा हुआ है वो आपकी यात्रा को और अधिक तीव्रगामी करता चला जा रहा है। यहाँ व्यापारिक जीवन हो या फिर कामकाजी जीवन की कोई भी गतिविधि, जितनी तीव्रता के साथ में आप अपनी जीवन यात्रा को देखने वाले होंगे उतनी ही बेहतरी आपके लिए यहाँ पर संचालित होती चली जाएगी। हालांकि ये एक प्रमुख निवेदन है कि यहाँ आपके लिए कामकाजी जीवन के अंदर कुछ हद तक संघर्ष आ सकते हैं, उनसे आपको पार पाने के साथ में लगातार जद्दोजहद करने का प्रयत्न करते चले जाना चाहिए। और वहीं ये भी स्पष्टता कि हृदय संबंधी रोगों से आज सावधान रहकर आप चलने का प्रयत्न कीजिएगा। कन्या राशि, तृतीय भावस्थ चंद्रमा और भाग्य भाव को देखते हुए, इसी वजह से नौकरी पेशा जीवन में किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, कोई डिसाइसिव मीटिंग का बेस आपके लिए बन रहा है, दोनों ही जगह आप फैक्टफुल रहें और इसी के साथ में कम्युनिकेशन में बहुत ज़्यादा असर्टिव होने से बचें। सुनना अधिक है, कहना कम है, समझना अधिक है, समझाना कम है। इसी परिभाषा के साथ में चलना आपके लिए आवश्यक। और वहीं पर आज सुबह सुबह कुछ हद तक एकांत की आवश्यकता है। ये एकांत नितांत आवश्यक है, जिससे मन के भीतर जो भी भारीपन बने हुए हैं उनसे हटकर हम अपनी जीवन यात्रा को निरंतर तौर पर देखते चले जाएं और वहीं पर ये स्पष्टता रखने वाले हों कि जो भी कामकाजी स्तर हैं हम उसके साथ में आज खुद को स्ट्रक्चर्ड भी रखें। जितना डिसिप्लिन के साथ में रहने वाले होंगे उतने ही बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स खुद के लिए आप एस्टेब्लिश करते चले जाएंगे। छोटी छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज विराट सफलता के आधार आपके लिए केंद्र बिंदु के रूप में लेकर आ रहा है और वहीं से आगे बढ़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। वहीं तुला राशि, द्वितीय भावस्थ चंद्रमा की वजह से धनागमन के साथ में आपके लिए वृद्धि रहने वाली होगी। अटकाव और भटकाव से दूर हटकर आप अपनी यात्रा को देख रहे हैं। छोटी छोटी जो परेशानियां सामने आई है उसके सामने तन कर खड़े होना और समाधान की स्थितियों को उजागर करना, ये एक प्रमुख क्रमबद्ध सिरा आपके समक्ष रहने वाला होगा। और वहीं पर जो कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में विकास के अद्भुत क्रम आप स्वयं के लिए देखना चाहते हैं, उसमें अब कहीं पर भी रोकने की गुंजाइशें आपके लिए सिरबद्ध नहीं है। ऑटोमोबाइल और मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए महानुभाव स्वयं को एक अलग ऊर्जावान क्रम देने वाले हो सकते हैं। तुला राशि के जातकों को चाहिए कि पारिवारिक जनों के साथ, संबंधों के साथ में पूरे तरीके से मृदुभाषिता के क्रम बनाकर चलिएगा। और वहीं पर जॉब हो या फिर बिजनेस, आज के कार्य को कल या फिर परसों या फिर सोमवार पर टालने से बचिएगा। आज जो है कर्म की प्रतिध्वनि आज ही महसूस हो और उसके साथ में हम अपना स्पंदन लेकर चलने वाले हों, यही एक स्पष्टता बनाकर रखें। वहीं वृश्चिक राशि, चंद्रमा जो वृश्चिक राशि स्थान के साथ में है, भले ही नीचस्थ राशि स्थान में हो, गृहस्थ भाव को देख रहे हैं और वो ही उनका उच्च राशि स्थान है। इसी वजह से आपके लिए गृहस्थ पक्ष के साथ में सहयोग बहुत अच्छे से बना रहेगा। अपनी क्षमताओं पर वृद्धि के प्रतिमान स्थापित करते हुए आगे बढ़ने का प्रयत्न कीजिएगा। मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं तो भाग दौड़ भी है, कुछ नए अनुभव मिल सकते हैं। उनकी सहज स्वीकारोक्ति अपने साथ बहुत गहराई से बनाकर चलने का प्रयत्न करते चले जाएं। मेडिकल फील्ड के साथ में यदि आपका जुड़ाव है तो दूसरी बार ये रिपीट करना चाहेंगे कि आज आपके लिए यहाँ पर कुछ अवसर भी निकल कर आ सकते हैं, पूर्णतया उनके साथ जुड़ें। और वहीं पर कोई भी रुपया पैसा अटका हुआ है वहाँ पर उसकी पुनः प्राप्ति के लिए भी धीमापन लगातार अपनी वाणी में बनाकर रखिएगा। धनुराशि, द्वादश भावस्थ चंद्रमा की वजह से खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयत्न करें। व्यापारिक जीवन के अंदर फाइनेंशियल बर्डन बढ़ाने से बचें। अधिक समय कार्यक्षेत्र में रुकना पड़ सकता है, उसकी तैयारी अपने साथ अपना कर चलिएगा। जॉब के साथ में खुद को बारंबार मोल्ड करने से बचें। कोई भी कार्य सौंपा जा रहा है, करते चले जा रहे हैं और हमारे साथ में लंबी फहरिस्त कामकाज की जुड़ती चली जा रही है, उसे थोड़ा सा खुद को दूर रखने की ज़रूरत है। फ्लेक्सिबल रहें अपने रूटीन के साथ में और ये भी याद रखें कि जो कामनेस आपके भीतर बनी हुई है, जो शांत चित्त आधार मन के भीतर अब धीरे धीरे विकसित हो रहा है संघर्षों के बाद, वो लोगों तक आपके व्यक्तित्व के प्रभाव को लगातार रखने वाला रहेगा और उसी प्रभावी सिरे के साथ में आप अपनी जगह को एक अलग दर्जा देते चले जा रहे हैं। परंतु पुनः निवेदन कि शत्रु पक्ष के साथ में एक कॉन्शियस अप्रोच बनाकर रखने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा।
वो काफ़ी हद तक आपके लिए आवश्यक क्रम कहा जाएगा। और वहीं पर अपने रूटीन के साथ में आप जिस तरह भी पॉजिटिव अप्रोच लेकर चलते हैं, थकावट के समय थोड़ा सा गैप लें, पुनः कामकाज की ओर जाना यहाँ आवश्यक क्रमबद्ध सिरा है आपके लिए। वहीं मकर राशि, सर्वप्रथम एकादश भावस्थ चंद्रमा की वजह से आर्थिक तौर पर व्यवस्थित वृद्धि आपके लिए चल रही है। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी के जो इंडिकेशंस होते हैं वो आपके साथ कंटिन्यूअस नोट के ऊपर हैं। मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त होकर निरंतर आगे बढ़ने का आप प्रयत्न करते चले जाइएगा। और ये भी याद रखें कि कोई कार्य अपने साथ में आपने पूर्णतया जोड़ लिया है तो उसके साथ में अंतिम सिरे तक बने रहना, अपनी ऊर्जा को बनाकर रखने की आवश्यकता है। वहीं सुबह सुबह घर का कामकाज करते समय बहुत अधिक सजगता बरतें, कोई हल्की फुल्की चोट की स्थितियां निकल कर नहीं आए। जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं, आज आप ट्रैवल आदि को टाल कर आगे बढ़ते हैं तो ज़्यादा अच्छा कहा जाएगा। वहीं शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं, मानसिक सुख की स्थितियों में वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए बहुत अच्छे से बने हुए हैं। ये वो समय है जहां भूमि संबंधित कामकाज के साथ तीव्रता के साथ में निर्णय लिए जा सकते हैं। यहाँ व्यापारिक जीवन हो या फिर कोई भी ऐसा कार्यभार जो कि आपके साथ में आर्थिक लाभ के सिरों को बहुत अच्छे से बना सकता है, वहाँ पूरी ही ऊर्जा के साथ में रहें, दूसरे कार्यों को छोड़कर वहाँ रहना ज़्यादा आवश्यक। तो वहीं पिता के साथ तथा माता के साथ संबंधों में जो वात्सल्य पनपा है, किसी व्यक्ति विशेष की वजह से उसमें पुनः दुराव नहीं आने पाए, ये गौर करके चलने की ज़रूरत रहेगी। माइग्रेन से संबंधित समस्याओं से सावधानी आज बरत कर आप चलिएगा। तो वहीं मीन राशि, सर्वप्रथम जो भाग्य का सहयोग है वो आपके साथ में बना रहेगा। किसी भी बेस पर आप टास्क ओरिएंटेड होना चाहते हैं, पूरी ही एनर्जी के साथ में उस तरफ चलते चले जाएं। जो व्यक्तिगत पुरुषार्थ है वो प्रखर ऊर्जा के साथ में आपको आगे बढ़ा रहा है। यहाँ पर गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल को बनाकर रखें, अपनी क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास करके चलें। यहाँ सोच में किसी भी तरीके की छोटी-छोटी बातों के साथ में भय नहीं आने पाए, विचारों के साथ में उत्तेजना नहीं आने पाए, ये गौर करें। और स्पष्टता इस बात की भी आपके लिए है कि जो कार्य आपने हाथ में ले लिया है उसके अंतिम सिरे तक निभाव की प्रवृत्तियों को आप अपने साथ लेकर चलें। और वहीं पर विद्यार्थी वर्ग यहाँ पर खुद को किस तरह से एकाग्रचित्त करके आगे बढ़ सकते हैं, ये बारंबार विचार करें। किसी रिलेशन के साथ आप चल रहे हैं, जल्दबाजी में आज के दिवस को आप किसी भी तरीके की हाँ या ना के साथ जोड़ने से बचिएगा। तो ये था 28 जुलाई 2023 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।